तो hello guys, welcome back to our channel Galaxy of Games. तो गाइस आज हम खेलने वाले हैं Minecraft Sky Block. जिन लोगों को स्काई ब्लॉक का मतलब पता नहीं, उन लोगों को मैं बता देता हूँ कि स्काई ब्लॉक में बहुत सारे आइलैंड रहते हैं। उनमें से एक आइलैंड में हमें स्पॉन करवा दिया जाता है और वहाँ पे एक चेस्ट और एक पेड़ दिया जाता है। चेस्ट में से थोड़े बहुत सामान होंगे, उनमें से कॉबलस्टोन जनरेटर बना के हमारे आइलैंड को एक्सपेंड करके दूसरे जो आइलैंड बचे हुए हैं उनको एक्सप्लोर करके गेम को बीट करना होता है। तो देरी किस बात की, चलिए शुरू करते हैं। चेस्ट में क्या है देखते हैं। यहाँ पे लावा पैकेट और एक आइस दिया है जिससे हम कॉबलस्टोन जनरेटर बना सकते हैं। पहले ना इस लावा को यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ। ये क्यों लगा रहा हूँ आपको बाद में पता चलेगा। अभी इन ग्रास को तोड़ लेता हूँ क्योंकि इनमें से ना सीड मिलने के चांसेस रहते हैं। और देखो बोलने से पहले ही मिल गया हमको एक सीड, और ये आखिरी बचा है कायदे से, और मिल गया दो। अभी पहले ना पेड़ काट लेता हूँ। माइनक्राफ्ट का पहला रूल जो है, पेड़ काटो क्राफ्टिंग टेबल बनाओ। ये बन गई क्राफ्टिंग टेबल और ये थोड़े बहुत स्टिक्स। ये लगा क्राफ्टिंग टेबल। जल्दी से पिकैक्स बना लेते हैं। और क्राफ्टिंग टेबल को भी ले ही जाते हैं। अभी आपको पता चलेगा मैंने यहाँ पे लावा क्यों डाला। पहले ना यहाँ पे आइस डाल देते हैं, लावा को हटा के आइस को तोड़ देते हैं जिससे कि पानी बन जाएगा। अभी ये ये पानी लावा को कॉबलस्टोन में कन्वर्ट करते ही जाएगी। और गाइस जो स्क्रीन पे दिख रहा है ना वो कॉबलस्टोन जनरेटर बनाने में ना टाइम तो नहीं लगेगी, ये ये है, लेकिन ना बहुत सारे कॉबलस्टोन लावा में ही जाके जल जाता है। इसीलिए मैं ऐसा जनरेटर बना रहा हूँ जिससे कि हमारा कॉबलस्टोन वेस्ट ना हो। यहाँ पे पानी डाल लेता हूँ जिससे कि मैं ऊपर चढ़ सकूँ। और यहाँ पे पानी डाल ही लिए हैं तो हम यहाँ पे खेती भी कर ही लेते हैं ना। दो दो काम एक ही साथ हो जाएगा। एक हो बना लेता हूँ और एक यहाँ और एक यहाँ, दो ही तो है ना सीढ़ी। हम्म अभी क्राफ्टिंग टेबल को भी लेके कॉबलस्टोन माइन करने को निकलते हैं।
और ये पहला कॉबलस्टोन हमारा। ये पानी तो मेरे को धक्का देने में ही लगा है। अब इसी पानी के सहारे लेते हुए ना डिग करते जाता हूँ। गिरने का भी कोई डर नहीं है। अभी ये स्पीड भी तो कम है, स्टोन पिकैक्स बना लेता हूँ। ये बन गई, क्राफ्टिंग टेबल को तोड़ लेता हूँ। तो गाइस कॉबलस्टोन माइन करने के बाद आपसे मिलते हैं। ओक सैपलिंग भी गिर चुका है, इसे उठा के फिर से प्लांट कर देता हूँ, क्योंकि ना फ्यूचर में वुड की बहुत ज़रूरत है। और यहाँ पे एक एक सैपलिंग भी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि एक सैपलिंग से बहुत वुड आएगा। और एक आइलैंड भी दिखाई नहीं दे रहा। हम्म, यहाँ पे भी नहीं है, यहाँ से भी कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। एक काम करता हूँ, रेंडर डिस्टेंस ज़्यादा कर देता हूँ। यही चंक पे सेट कर दिया हूँ। अभी काश दिख जाए, कुछ दिख रहा है, पेड़ वेड़ नहीं है, ये हमारा काम का नहीं हो सकता। और वो ये स्नो का दिख रहा है, कायदे से यहाँ से जाना इजी हो सकता है और पास में ही है शायद से। जंगल कहाँ वहाँ पे है। यहाँ पे I think okay नहीं, ओक का नहीं, स्वाम्प होगा कायदे से। छोड़ा भी फर्नेस बना लेता हूँ, क्योंकि हमें टॉर्च की ज़रूरत है। टॉर्च यानी कोल, कोल नहीं है तो चारकोल से काम चलाना पड़ेगा। चारकोल मतलब लॉग को जलाना पड़ेगा, लॉग जलाना है मतलब फर्नेस चाहिए, इसीलिए फर्नेस बना रहा हूँ। और अभी लॉग जल रहा है हमारा, चारकोल बन ही रहा है। एक चारकोल काफ़ी है कायदे से, क्योंकि ना वुड की कमी है हमारे पास। और ये बन गया हमारा टॉर्च।
अभी
स्लैब्स बना लेता हूँ कॉबलस्टोन का, क्योंकि ना एक कॉबलस्टोन को दो बार यूज़ कर सकते हैं स्लैब बनाएंगे तो।
और ये देखो, एक स्टैक कॉबल स्टोन से कुछ ज़्यादा ही हो गया है। ले, हमारा क्राफ्टिंग टेबल ले ही लेते हैं। और एक काम करता हूँ, नीचे वाले में लगा लेता हूँ, जिससे ना हमारे पाथ में ना कोई भी मॉब्स स्पॉन ना हो। ये ब्रिजिंग जल्दी जल्दी करके मिलते हैं गाइस आपसे। और हम पहुँच गए। पहले यहाँ पे टॉर्च लगा देता हूँ, ज़ॉम्बीज़ वगैरह स्पॉन ना हो जाए, क्योंकि मैं पहले ही दिन मरना नहीं चाहता। हम्म, वहाँ पे स्केलेटन दिखाई दे रहा है ना, स्केलेटन है कि नहीं? छोड़ो, लावा से भी तो लाइट रिफ्लेक्ट होता है ना, क्या पता। इस पेड़ को भी काट ही लेता हूँ। और हमको पंपकिन भी दिया है यहाँ पे, और पंपकिन से हम स्नो गोलम भी बना सकते हैं। यहाँ पे स्नो भी तो है। और वहाँ पे एक आइलैंड दिखाई दे रहा है, दिखने से तो डेजर्ट लग रहा है। हम्म, कायदे से डेजर्ट ही है। मैं ना मैप डाउनलोड करते वक्त देखा था कि डेजर्ट में एक और स्टार्टिंग स्टार्टर चेस्ट है कहकर, इसीलिए वहाँ पे जाना ज़रूरी है। हमारा कॉबलस्टोन स्लैब्स ख़त्म हो गए और अभी फिर से कॉबलस्टोन माइन करके आना पड़ेगा। स्नोबॉल मिल गया हमें। स्नो से स्नो गोलम बना सकते हैं और स्नो गोलम से हमें इन्फिनाइट सोर्स ऑफ स्नो मिल जाएगा।
I think ना स्नोबॉल से स्नो बनता है और हम।
और ये स्नो क्यों पिघल रहे हैं? अच्छा, टॉर्च से पिघल रहे हैं। स्नो को कलेक्ट कर लेता हूँ, क्या पता फिर से स्नो ना मिले। स्नो को कायदे से शवल से करते हैं ना, स्नो को शवल से कलेक्ट किया जाता है। तो एक वुडन शॉवल बना ही लेता हूँ। ये बन गया हमारा वुडन शॉवल। देखते हैं, हाँ यहाँ मिल रहा है, मिल रहा है।
हमें I think आठ स्नोबॉल काफ़ी है, क्योंकि चार का हमें एक स्नो मिलता है। I think मैंने नौ दस तो कलेक्ट कर ही लिया हूँ। हाँ दस हो गए हैं। हाँ जैसे कि मैंने बोला चार से एक स्नो बनता है। और क्राफ्टिंग टेबल ले ही लेते हैं। और ये पम्पकिन पम्पकिन से हम पम्पकिन सीड बना सकते हैं। और ये एक पम्पकिन से हमें चार सीड मिल गया है। अभी कॉबलस्टोन माइन करना है। तो गाइस मैं कॉबलस्टोन माइन करके आ चुका हूँ। जो पम्पकिन सीड लाए थे उसे यहीं कहीं प्लांट कर देते हैं। पम्पकिन को ना एक ब्लॉक गैप की ज़रूरत है, क्योंकि एक ब्लॉक में प्लांट और एक ब्लॉक में पम्पकिन रहता है ना, इसीलिए एक मैंने इस यहाँ प्लांट कर दिया है और दूसरे के लिए यही जगह सही है। और अरे यार, मैं भी सीड लगाने के बदले प्लैंक लगा रहा हूँ। फिर से हो मारनी है। और ये सीड हो गया। और दो को बचा के रखते हैं, क्या पता कुछ हो गए तो। और दस स्नोबॉल को भी। अभी चलते हैं डेजर्ट आइलैंड की तरफ। और ये हम पहुँच गए। एक कैक्टस है यहाँ पे और एक चेस्ट और दस ऑब्सीडियन मिल गया है गाइस, जिससे कि हम नेदर जा सके। टर्टल एग, केल्फ, सी पिकल और ये मेलन सीड्स। हम्म गाइस केल्फ मिला है ना, इससे हम अनलिमिटेड वाटर सोर्स बना सकते हैं। चेस्ट भी ले ही लेते हैं। हम्म एक आइलैंड वहाँ पे दिख रहा है, पता नहीं कितने आइलैंड्स हैं। I think दस से पंद्रह आइलैंड तो रहते हैं। तो गाइस हम मेन आइलैंड पहुँच चुके हैं। पहले यहाँ से पानी निकाल के दो बकेट ऑफ वाटर बना लेते हैं और उससे हम मल्टीपल मतलब इन्फिनाइट वाटर सोर्स बना लेता हूँ।
पहले ऊपर के ब्लॉक में पानी डालना है, नीचे के ब्लॉक में केल्फ को प्लेस कर देना है और फिर उसे तोड़ देना है, फिर उस पानी को लेना है। मेरे को नीचे वाला, नीचे ब्लॉक का पानी चाहिए था यार, तो स्प्रिंट करके ले लेता हूँ। ये मिल गया। और इस पानी को फिर से वहाँ पे ही डाल देता हूँ क्रॉप्स के लिए। और नीचे जो कॉबलस्टोन बना बचा है उसे माइन करने के लिए यही पानी का तो सहारा लेता हूँ मैं। और अभी इस पानी से इन्फिनाइट सोर्स ऑफ वाटर बना लेता हूँ। अभी एक प्लेटफॉर्म भी तो चाहिए उसे, एक काम कर देता हूँ, स्लैब से बना लेता हूँ। चार का स्पेस चाहिए। ये हो गया प्लेटफॉर्म। अभी इसके चारों ओर स्लैब्स लगा देता हूँ ताकि पानी इधर उधर ना बहे, मतलब ना जाए। और ये आखिरी स्लैब, और ये गया दूसरा बकेट ऑफ वाटर। और हमारा infinite source of water ready. अभी इस गड्ढे को बंद कर देता हूँ। ये गया। हाँ, केल्फ कहाँ गया? गिर तो नहीं गया ना भाई? हाँ, यहाँ पे ही है। और ये हो गया बंद। हम्म, तो गाइस जितना कॉबलस्टोन मेरे पास पड़े थे उसे स्लैब्स में बनाकर मैंने अपना आइलैंड बड़ा कर दिया है। और यहाँ से सामान उठा के यहाँ पे शिफ्ट कर दिया है मैंने। और अभी स्लैब्स बनाना था, मैं चेस्ट क्यों खोल रहा हूँ? हाँ, ये बन गया हमारा स्लैब। मैं सोच रहा हूँ जो वो स्नो वाला आइलैंड था उसे पेड़ का फार्म बना लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पे खाने का फार्म है तो पेड़ का भी तो ज़रूरत है हमें। तो इसे एक्सपैंड करके यहीं पे पेड़ उगा देता हूँ। पहले ना एक लेयर डर्ट हटा देता हूँ, क्योंकि डर्ट भी तो हमें चाहिए। इसीलिए नीच, नीचे वाले ब्लॉक को मैं कॉबलस्टोन स्लैब्स अटैच कर देता हूँ, मतलब लगा देता हूँ। और ये गलत लग गया, छोड़ो। और ये लग गया। यहाँ तक का कायदे से काफ़ी है। हम्म, पहले ना डर्ट को खोद ही लेता हूँ। शवल तो है ना हमारे पास। पहले स्लो लेंगे, फिर डर्ट को खोदेंगे। और गाइस एक सैपलिंग मिल गया था, जो कि वीडियो रिकॉर्डिंग में नहीं था, उस वक्त मिल गया था, इसीलिए मैंने उठा के यहीं पे प्लेस मतलब प्लांट कर दिया था। लेकिन अभी हटा रहा हूँ उसे, क्योंकि प्लेटफॉर्म भी तो एक्सपेंड करना है ना। ये गया ये गया। और गाइस डर्ट को खोदने के बाद मिलते हैं। तो गाइस जितने भी डर्ट थे उसे खोद दिया है मैंने। और अभी कॉबलस्टोन स्लैब से एक्सपेंड कर देता हूँ। देखो इस डर्ट ना स्क्वायर की टाइप दिया है, मतलब एक आइलैंड स्क्वायर के टाइप में कैसे हो सकता है ये तो पता नहीं मेरे को। क्रिएटर ने बनाया है ऐसे। और मैं भी स्क्वायर की तरफ ही, मतलब मैं भी स्क्वायर ही तरह बना रहा हूँ, क्योंकि फेंसिंग वगैरह इजी है। हम्म, दो काफ़ी है कायदे से, थोड़ा बहुत और कर ही देता हूँ, क्या फ़र्क पड़ेगा। और भाई ये वाला ना कुछ और दिख रहा है, इसीलिए इसे हटा के नीचे ही डाल देता हूँ। और ये डल गया। और अभी थोड़ा बहुत और कॉबलस्टोन लेके आ जाता हूँ। और गाइस कॉबलस्टोन को माइन करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि और कॉबलस्टोन मेरे पास पड़े हुए हैं। मैंने पूरा कॉबलस्टोन को स्लैब्स में कन्वर्ट नहीं किया था। इस कॉबलस्टोन स्लैब्स को अभी डाल के इस काम को यहीं पे ख़त्म कर देता हूँ। और एक स्प्रूस का सैपलिंग है और कायदे से दो, दो सैपलिंग ओक का है, क्योंकि पेड़ ना उग के काट दिया था मैंने। दो पेड़ उग गए थे, जिसमें से एक पेड़ को आग लग गया था लावा से। I think इतना एक्सपेंड करना काफ़ी है। हम्म, और ये कंप्लीट। अभी सैपलिंग डालने की बारी, जैसे कि मैंने कहा दो सैपलिंग ही है।
ओके, इस सैपलिंग को इस कोने पे डाल देता हूँ और एक इस कोने पे डालने, हाँ इसी कोने पे डाल देता हूँ। और एक स्प्रूस का बचा है जो कि बचे दोनों कॉर्नर में डाल देता हूँ। तो गाइज़ ये था आज का वीडियो। आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, कुछ आइडिया देने तो कमेंट कीजिए और गाइस हमारा चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना।